देखो रिसेंटली मैंने हर एक बजट की वीडियो डाल दी चैनल पे, तीस हजार से लेके एक लाख तक की। अगर आपका इनमें से कोई भी बजट है फिर आप जाके स्पेसिफिक बजट वाली वीडियो को चेक कर सकते हो। लेकिन अगर आपने 45,000 के अंदर नया लैपटॉप बाय करना है तो आप बिल्कुल ही सही वीडियो पे हो, क्योंकि आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये चीज तो पक्का कंफर्म हो जाएगी कि पैंतालीस हजार के अंदर चाहे मुझे GAMING LAPTOP चाहिए और चाहे मुझे प्रोफेशनल यूजेज के लिए लैपटॉप चाहिए, भाई मेरी रिक्वायरमेंट ये है एंड मेरे लिए सबसे बढ़िया ऑप्शन ये वाला रहेगा। तो बिना किसी देरी के अपनी वीडियो का जो सबसे पहला लैपटॉप है एचपी का लैपटॉप 14 लैपटॉप है। देखो लैपटॉप अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है एंड इसका जो प्राइस है वो एकदम ही बेसिक है, सिर्फ चालीस हजार के अंदर आपको लैपटॉप मिल जाएगा। एंड इसके अंदर हमें आई थ्री का थर्टीन फिफ्टीन यू प्रोसेसर दिया गया है, लेटेस्ट थर्टीन जनरेशन का, छह कोर एट थ्रेड्स के साथ, एट जीबी की रैम, पांच सौ बारह जीबी की SSD, दोनों चीजें एक्सपेंडेबल है। अब देखो जिस भी लैपटॉप की स्टोरेज एंड रैम ये दोनों चीजें एक्सपेंडेबल होती है ना, वो लैपटॉप अपना टोटली फ्यूचर प्रूफ बन जाता है, मतलब कि प्लस पॉइंट है इन दोनों का, ठीक है। एंड ये लैपटॉप आपको दोनों डिस्प्ले साइज के अंदर मिलेगा। अगर आपको चौदह इंचेस के डिस्प्ले साइज में लैपटॉप चाहिए तो उसका भी ऑप्शन अवेलेबल है, पंद्रह पॉइंट छह इंचेस के साथ भी अपना लैपटॉप अवेलेबल है। Full HD anti glare display, two fifty nits की brightness and forty five percent NTSC. Display के अंदर कुछ भी नया नहीं है, एक स्टैंडर्ड डिस्प्ले जो कि इस बजट के ऑलमोस्ट हर एक लैपटॉप के अंदर मिनिमम होनी चाहिए, बट इसी बजट के कई लैपटॉप के अंदर तो आपको इतनी अच्छी डिस्प्ले मिलती भी नहीं है जो कि इस लैपटॉप की है। इंटेल की यूएचडी ग्राफिक्स, एमएस ऑफिस दिया गया twenty twenty one life time validity के साथ में, फोर्टी वन वॉट आवर्स की battery, from zero to fifty percent battery forty five minutes के अंदर चार्ज हो जाती है। प्राइवेसी शटर कैमरा, दो यूएसबी टाइप ए, एक यूएसबी टाइप सी जो कि सिर्फ डेटा ट्रांसफर को सपोर्ट करती है, HDMI and three point five M M jack, ये सारी पोर्ट्स हमें अपने लैपटॉप के अंदर मिल जाती हैं। एक बात यहाँ पे हमने समझनी है कि अगर अपना बजट चालीस हजार रुपये है ना, तो ये लैपटॉप सबसे बढ़िया ऑप्शन रहेगा। दोनों डिस्प्ले साइज में अवेलेबल है, सबसे लेटेस्ट प्रोसेसर है, सब कुछ परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं, डेल का लैपटॉप बताता हूँ आपको, डेल वॉस्ट्रो थ्री फोर टू जीरो। इसका प्राइस है forty six thousand rupees and इसके अंदर में आई फाइव का ट्वेल्व थर्टी फाइव यू प्रोसेसर दिया गया, ट्वेल्व जनरेशन का दस कोर बारह थ्रेड्स। इससे पहले जो हमने लैपटॉप चेक किया ना, उसके अंदर हमें आई थ्री मिल रहा था, अब इसके अंदर हमें आई फाइव मिल रहा है, तो ऑब्वियसली इसकी परफॉर्मेंस हमें ज्यादा बढ़िया मिलेगी, नो डाउट। एंड फोर्टी सिक्स थाउजेंड के हिसाब से आई फाइव का ट्वेल्व जनरेशन प्रोसेसर मिलना बड़ी चीज है। एट जीबी की रैम, पांच सौ बारह जीबी की SSD, both are expandable. अब ये लैपटॉप अपने पास अवेलेबल है फोर्टीन इंचेस के डिस्प्ले साइज में। एंड मजे की बात पता है क्या है कि ये भी लैपटॉप आपको दोनों डिस्प्ले साइज में मिलता है, चौदह इंचेस के अंदर भी एंड फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस के अंदर भी। आप इन दोनों में से किसी भी लैपटॉप को बाय कर सकते हो अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। टू फिफ्टी निट्स की brightness and forty five percent NTSC, full HD W V anti glare display, अच्छी डिस्प्ले लैपटॉप की। इंटेल की यूएचडी ग्राफिक्स, एमएस ऑफिस दिया गया लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में, तीन USB type A, HDMI and three point five M M jack. बढ़िया लैपटॉप है, जरूर कंसिडर करो इसे आप। नेक्स्ट इज एसर का एस्पायर लाइट लैपटॉप। देखो इसके अंदर भी हमें सेम प्रोसेसर दिया गया जो कि हमें डेल के लैपटॉप के अंदर मिल रहा था एंड प्राइस भी ऑलमोस्ट दोनों का सिमिलर है, सिर्फ पांच सौ रुपए का फर्क है दोनों के प्राइस के अंदर। लेकिन एक चीज का बहुत ही मेजर डिफरेंस है कि सोलह जीबी की रैम हमें मिल रही है एसर के लैपटॉप के अंदर, बट डेल के लैपटॉप के अंदर हमें सिर्फ एट जीबी की रैम मिलती है, तो ये काफी बड़ा प्लस पॉइंट है। एंड जो एसर का लैपटॉप है वो हमें मिलता है बड़ी डिस्प्ले साइज के अंदर, उसके अंदर चौदह इंचेस का डिस्प्ले साइज अवेलेबल ही नहीं है, वो हमें सिर्फ पंद्रह पॉइंट छह इंचेस के अंदर मिलेगा। तो दोनों लैपटॉप बेसिकली एक दूसरे के ऑल्टरनेट ऑप्शन है, एक रैम को छोड़ के, तो आप इन दोनों में से किसी को भी बाय कर सकते हो। एंड जो डेल वाला लैपटॉप है वो इस बजट का one of the highest selling laptop है, इस चीज का भी आपने ध्यान रखना। ओके, आगे बढ़ते हैं, एचपी का लैपटॉप बताता हूँ। एचपी का फिफ्टीन एस लैपटॉप, भाई इसका जो नॉर्मल सेलिंग प्राइस है ना वो आपको मिलेगा फोर्टी टू या फिर फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास, बैकलिट कीबोर्ड दिया गया, प्लास्टिक की बॉडी मिल जाती है। One of the most famous processor दिया गया इसके अंदर Ryzen five fifty five hundred U, छह कोर बारह थ्रेड्स। जैसी मर्जी मल्टीटास्किंग करो, लैपटॉप आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। अब इसका ना कंपैरिजन आपके सामने फिफ्टी फोर ट्वेंटी फाइव यू हो गया, सेवेंटी थ्री ट्वेंटी हो गया, फिफ्टी थ्री हंड्रेड यू हो गया। मतलब कि इस बजट के हमें जो बाकी सभी ऑप्शन मिल जाते हैं ना राइजन के साथ ही, उन सभी के साथ कंपैरिजन आपके सामने है। तो आप ये चीज चेक कर सकते हो कि फिफ्टी फाइव हंड्रेड यू काफी तगड़ा प्रोसेसर है। सोलह जीबी की रैम मिल रही है लैपटॉप के अंदर, it is not expandable. पांच सौ बारह जीबी की SSD that is expandable. Fifteen point six inches की full HD anti glare display, two fifty nits की brightness and forty five percent NTSC, AMD की रेडियन ग्राफिक्स, एमएस ऑफिस दिया गया लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में। ट्वेंटी ट्वेंटी वन अप्रोक्सीमेटली पांच घंटे तक का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। देखो यू सीरीज का प्रोसेसर दिया गया एंड हमें बैटरी बैकअप इसके अंदर बढ़िया ही मिलेगा। दो यूएसबी टाइप ए, एक USB type C, HDMI and three point five M M jack. Almost सारी नेसेसरी पोर्ट्स हैं इसके अंदर, तो इसे भी आप जरूर कंसिडर करो। अब एक काम करते हैं, सबसे पहले GAMING LAPTOP चेक करते हैं, उसके बाद मैं आपको एक PROFESSIONAL LAPTOP बताऊंगा जो कि बोनस लैपटॉप आपके लिए, Lenovo IdeaPad Gaming 3। भाई सिंपल सी चीज आपको बताता हूँ कि पैंतालीस हजार के अंदर अगर कोई सबसे बढ़िया लैपटॉप मार्केट के अंदर अवेलेबल है ना GAMING LAPTOP, वो है ये वाला। Exactly forty five thousand rupees current price है एंड इसके टक्कर का कोई भी GAMING LAPTOP आपको इस बजट के अंदर मिलता ही नहीं है। राइजन फाइव प्रोसेसर है, fifty five hundred H, five thousand series का, चार कोर एट थ्रेड्स। अभी तक की वीडियो के अंदर हमने सिर्फ यू सीरीज के प्रोसेसर देखे हैं, बट इसके अंदर हमें एच सीरीज का प्रोसेसर दिया गया है। अब इसे समझते हैं, देखो जो यू एंड एच का डिफरेंस है ना, वो एक दूसरे से टोटली ऑपोजिट है। अगर आपको यू सीरीज के प्रोसेसर के अंदर बैटरी बैकअप सबसे बढ़िया मिलता है तो उसके अंदर हमें परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं मिलती जो एच सीरीज के अंदर मिल जाती है। एंड जैसे एच सीरीज के अंदर हमें परफॉर्मेंस इतनी बढ़िया मिल जाती है ना, उसका बैटरी बैकअप टोटली ऑपोजिट है, उसका बैटरी बैकअप अच्छा ही नहीं है। लेकिन अगर आपने गेमिंग करनी है तो अपने लैपटॉप के अंदर एच सीरीज का प्रोसेसर मस्ट है, वही अपनी गेमिंग को हैंडल कर सकते हैं। एट जीबी की रैम जो कि एक्सपेंडेबल है बत्तीस जीबी तक, पांच सौ बारह जीबी की SSD which is also expandable. मैं आपसे हमेशा ये चीज कहता हूँ कि सोलह जीबी की रैम अपने लैपटॉप के अंदर कम से कम होनी चाहिए जब भी हमने GAMING LAPTOP बाय करना है। तो लैपटॉप बाय करते ही ये वाली रैम को अपने साथ में ऑर्डर कर देना है एंड जैसे ही आपकी रैम आ गई, रैम को एक्सपेंड करवा लो। 15.6 इंचेस की डिस्प्ले है, full HD IPS anti glare, 144 hertz का रिफ्रेश रेट है, 350 निट्स की ब्राइटनेस एंड 45% एनटीएससी। अब इसके अंदर हमें जो ग्राफिक कार्ड मिलता है वो RTX 2050 graphic card है, चार जीबी का, टीजीबी सेवेंटी वॉट्स की एंड सारे गेम स्कोर्स आपके सामने, चाहे हम जी टी फाइव की बात करें, स्नाइपर इलाइट होगी, वर्ल्ड वॉर जी होगी, बैटल फील्ड होगी, सारी गेम्स एकदम ही स्मूथली प्लेएबल अपनी। तो दिक्कत वाली तो देखो यार कोई बात ही नहीं है। 45 वॉट आवर्स की बैटरी के साथ ही हमें रैपिड फास्ट चार्जिंग की सपोर्ट मिल जाती है। 50% बैटरी सिर्फ 30 मिनट के अंदर चार्ज हो जाएगी एंड अपने लैपटॉप के अंदर हमें ई कैमरा शटर दिया गया, बैकलिट कीबोर्ड मिल जाता है, एक्सबॉक्स का गेमिंग पास मिल जाएगा 3 महीने के लिए। भाई मिलिट्री ग्रेड ड्यूरेबिलिटी भी मिल रही है। आई मीन सीरियसली यार आपको और क्या चाहिए। सारी नेसेसरी पोर्ट्स हैं, दो यूएसबी टाइप ए 3.2 जेन 1, एक यूएसबी टाइप सी 3.2 जेन 1 जो कि सिर्फ डेटा ट्रांसफर को सपोर्ट करती है, HDMI, Ethernet and 3.5 mm jack. भाई इकलौता GAMING LAPTOP है 45,000 का, आंखें बंद करके आप इस लैपटॉप को बाय कर लो। एंड नाउ जो बोनस लैपटॉप आपके लिए वो है ऑनर का मैजिक बुक X16 लैपटॉप। देखो इससे बढ़िया स्पेसिफिकेशन आपको इस दाम पे नहीं मिलने वाले।
लेकिन एक चक्कर है कि हर एक यूजर को मैं ये लैपटॉप रिकमेंड नहीं कर सकता, उसका एक रीजन है, रीजन बाद में चेक करेंगे। बट फर्स्ट आई फाइव का ट्वेल्व जनरेशन प्रोसेसर है ट्वेल्व फोर फिफ्टी एच। अब ये वाला जो प्रोसेसर है ना वो अभी तक की वीडियो का सबसे तगड़ा प्रोसेसर है। इस बजट के अंदर आपको ये वाला प्रोसेसर भी मिल रहा है ना तो वो कोई छोटी बात नहीं है, इतना अच्छा है ये। मेटल की बॉडी मिल रही है आपको, सोलह जीबी की D D R five X RAM है, लैपटॉप की रैम एक्सपेंडेबल नहीं है बट स्टोरेज एक्सपेंडेबल है, पाँच सौ बारह जीबी की SSD मिल जाती है। सोलह इंच की डिस्प्ले साइज में लैपटॉप दिया गया, फुल एच डी आईपीएस तीन सौ निट्स की ब्राइटनेस के साथ, इंटेल की यूएचडी ग्राफिक्स हो गए, फोर्टी टू वॉट आवर्स की बैटरी एंड सिक्सटी फाइव वॉट का टाइप सी अडेप्टर, दो यूएसबी टाइप ए, एक USB type C, HDMI and three point five M M jack, ये सारी पोर्ट्स मिल जाती हैं। अब देखो एक जो कंसर्निंग चीज है ना इस लैपटॉप को बाय करने की, वो है इसके service centre. All over the India इसके जो सर्विस सेंटर है ना ऑनर के, वो हर जगह पे अवेलेबल नहीं है। तो सिंपल आपको ये चीज समझाता हूँ कि अगर आपने प्रोफेशनल लैपटॉप बाय करना है जिसके ऊपर आपने कभी कभी हैवी काम भी करने हैं या फिर आपने हैवी काम करना चाहते हो, रूटीन के अंदर भी करना चाहते हो ना, तो ये वाला प्रोसेसर बढ़िया रहेगा। ट्वेल्व फोर फिफ्टी एच दिया गया, स्पेसिफिकेशन अच्छी है। मेक श्योर कि आसपास सर्विस सेंटर होना चाहिए ऑनर का, अगर तो सर्विस सेंटर है बिंदास होकर लैपटॉप बाय कर लो, अगर सर्विस सेंटर नहीं है फिर आफ्टर सेल सर्विस के अंदर आपको दिक्कत मिलेगी, इस चीज का आपने ध्यान रखना है। अपार्ट फ्रॉम दिस लैपटॉप बढ़िया, आप इसे बिल्कुल बिंदास होकर बाय कर सकते हो। सभी के लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कोई क्वेरी हो तो प्लीज उसे आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दें। That's all for this video guys, thank you for watching the video, peace out.